Hello everyone, welcome back to my channel. और कैसे हो आप? आशा रखती हूँ कि आप सभी एकदम मस्त होंगे, बढ़िया होंगे और एकदम मज़े में होंगे। हम भी एकदम मस्त और स्वस्थ है। तो सबसे पहले आप सभी को जय श्री कृष्ण और गुड मॉर्निंग। तो अभी यहाँ पे हो रहा है सुबह का टाइम और सुबह का सब जो रूटीन काम होता है वो सब कुछ मेरा हो चुका है फिनिश। और मेरा बेटा जो है वो हो चला गया है स्कूल और मेरे हस्बैंड जो है वो चले गए हैं ऑफिस। और उसके बाद सुबह का रूटीन काम फिनिश करने के बाद आज जो है ना सब्जी फिनिश हो गई थी, तो मैं नीचे से ही ऐसे सब्जी लेके आ गई हूँ। और सब्जी लेने के आने के बाद यहाँ पे सब्जी जो है सबसे पहले मैं वॉश कर लेती हूँ और पानी से अच्छे से वॉश करने के बाद इसको ऐसे कपड़े पे थोड़ी देर के लिए सुखाने के लिए रख देती हूँ। तो यहाँ अभी यहाँ पे मैं सब्जी जो है वो वॉश कर लेती हूँ। और यहाँ पे आपको दिखाई दे दे रहा होगा कि जब भी मैं सब्जी लेके आती हूँ ना तो प्लास्टिक बैग उसके साथ नहीं लाती हूँ और सभी सब्जी ऐसे बैग में मिक्स ही होती है। तो हम लोग ऐसा ट्राई करते हैं कि हमारे से जितना हो सके उतना प्लास्टिक जो है कम यूज़ करें। तो सब्जी में आपको मेरे बैग में दिखाई दे रहा होगा कि प्लास्टिक की बैग मैं सब्जी के साथ नहीं लाती हूँ। मैं हमेशा ऐसे क्लोथ्स कपड़े की जो बैग होती है वो सब्जी लेने के टाइम मेरे साथ लेके ही जाती हूँ और इसमें ही सभी सब्जी जो है वो वो मैं लेके आती हूँ। और आने के बाद तुरंत ही ऐसे सब्जी जो है वो अच्छे से पानी से वॉश करने के बाद इसको ऐसे कपड़े पे सुखाने के लिए रख देती हूँ।
पे सभी सब्जी जो मैं लेके आई हूँ वो सभी सब्जी ऐसे धो के रख दी है मैंने। और ऐसे देखें ना तो सब्जी में धो के ऐसे सुखाने के लिए रखती हूँ और अच्छे से सूख जाएगी। उसके बाद इसको ऐसे जिपलॉक बैग जो है उसमें मैं भर के रख दूँगी। तो सब्जी तो मैंने धो ली है और अभी लग जाते हैं दोपहर का खाना बनाने के लिए। तो आज ऐसे दोपहर के खाने में दाल और चावल बनाना है। तो दाल और चावल तो मैंने भिगोने के लिए रख दिए हैं और सब्जी देखती हूँ क्या बनाती हूँ और सब्जी में मैं क्या क्या लेके आई हूँ वो भी आपको दिखाती हूँ। या जो है वो मैंने ऐसे धो के धुल के रख दी है इधर सुखाने के लिए। और सब्जी में ऐसे आलू प्याज वो सब मैं लेके आई हूँ और ढेर सारा ऐसे कड़ी पत्ता लेके आई हूँ। और कड़ी पत्ता का टेस्ट ऐसे देखे ना तो सभी सब्जी में या तो सभी चीज़ में बहुत अच्छा लगता है। तो कड़ी पत्ता भी जो है वो एकदम फ्रेश था ना तो मैं लेके आई हूँ।
और अभी यहाँ पे मैं आ गई हूँ किचन में और किचन में आने के बाद मुझे ऐसा लगा कि आज दाल और चावल बना रही हूँ तो इसके साथ आलू की जो सूखी सब्ज़ी बनाते हैं वही बना लेती हूँ। तो अभी यहाँ पे आलू जो है वो मैं लेके आ गई हूँ और अभी दाल और चावल जो है ना वो मैंने ऐसे पहले से ही भिगोने के लिए रख दिए हैं। तो अभी आलू को है ना ऐसे मैं दाल के साथ ही ऐसे बॉईल करने के लिए डाल देती हूँ ताकि आलू और अरहर की दाल दोनों जो दोनों जो है ना ऐसे अच्छे से एक साथ ही बॉईल हो जाएंगे और ऐसे देखें ना तो काम भी हमारा फटाफट हो जाएगा। तो अभी आलू और दाल दोनों में एक साथ ही बॉईल होने के लिए रख देती हूँ और आलू जो है ना मैंने धो के ही रखे हैं तो इसीलिए आलू और दाल हम ऐसे एक साथ भी बॉईल कर सकते हैं। और हमारे घर में जब भी ऐसे दाल चावल के साथ आलू की सूखी सब्ज़ी बनानी होती है ना तो हम लोग ऐसे दाल के साथ ही आलू को जो है ना बॉईल कर लेते हैं। तो ऐसा करने से हमारा टाइम भी बचता है और ऐसे देखें ना तो गैस भी जो है वो बचता है। तो अभी दाल और आलू मैंने बॉईल करने के लिए रख दिए और अभी चावल जो है वो भी बॉईल करने के लिए रख देती हूँ। और उसके बाद यहाँ पे सुबह के जो बर्तन पड़े हुए हैं वो बर्तन ऐसे बर्तन स्टैंड में मैं लगा देती हूँ। और यहाँ पे मैं आपको एक टिप्स बताती हूँ कि जब भी हम दाल बॉईल करने के लिए रखते हैं और कभी ऐसे पानी ज़्यादा हो जाता है तो दाल ऐसे उबल के उसके छींटे जो है ना ऐसे बाहर निकलते हैं और उसकी वजह से हमारे प्लेटफॉर्म पे ऐसे चारों तरफ दीवार पे वो लग जाते हैं। तो ऐसा ना हो, इसीलिए एक कपड़ा ऐसे लेके हम सीटी के आसपास ऐसे रख देंगे तो जब भी ऐसे सीटी बजती है ना तभी वो छींटे जो है ना ऐसे कपड़े पे लगेंगे, प्लेटफॉर्म के ऊपर नहीं लगते हैं। तो ऐसा करने से ऐसे हमारा काम जो है ना ऐसे आसान हो जाता है। और उसके बाद यहाँ पे दाल और चावल जो है मैंने बॉईल होने के लिए रख दिए हैं और अभी यहाँ पे मैं बना लेती हूँ रोटियाँ। और रोटियाँ बनाने के बाद दाल और चावल जो है वो हो जाएंगे और उसके बाद मैं बना लूँगी सूखी सब्ज़ी जो आलू की बनानी है वो। तो इसकी रेसिपी भी जो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, तो वीडियो में बने रहे।
और हाँ, अगर आपको ये मेरे daily vlog जो है वो अच्छे लगते हो और मेरे व्लॉग जो है वो आप देखते हो और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और एक लाइक भी कर दीजिएगा। तो अभी यहाँ पे रोटियाँ जो है वो मैं बना रही हूँ और रोटियाँ बनाने के बाद यहाँ पे दाल के साथ मैंने जो आलू बॉईल होने के लिए रखे थे तो दाल और आलू दोनों जो है अच्छे से बॉईल हो चुके हैं। तो अभी दाल में से आलू जो है वो मैं निकाल लेती हूँ और उसको थोड़ी देर के लिए ठंडे होने के लिए साइड पे रख देती हूँ। और उसके बाद यहाँ पे आलू के छिलके जो है वो मैं निकाल लेती हूँ और उसको छोटे-छोटे टुकड़ों में मैं कट कर लेती हूँ। और कट करने के बाद यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई कढ़ाई में ऐसे थोड़ा सा ऑयल ले लिया है और ऑयल हल्का सा गर्म हो गया। उसके बाद इसमें एक छोटी चम्मच जितना ऐसे सरसों के दाने, एक छोटी चम्मच जितना जीरा और एक छोटी चम्मच जितनी हींग डाल दी है। और उसके बाद यहाँ पे एक ऐसे हरी वाली मिर्च तीखी है वो ऐसे कट करके डाल दी है और थोड़ा सा ऐसे कड़ी पत्ता और टमाटर एक कट किया हुआ मैंने डाल दिया है। और इसके बाद ये सभी चीज़ ऐसे टमाटर ऑयल में हल्के से ऐसे नरम हो गए। इसके बाद इसमें आधी चम्मच जितनी हल्दी मैंने डाल दी है। और हल्दी डालने के बाद यहाँ पे जो बॉईल किए हुए पोटैटो है, आलू है, वो इसमें मैंने डाल दिए हैं और इसको मैंने ऐसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। अगर आपको यहाँ पे कट नहीं करना हो और ऐसे इसको मैश करना हो तो मैश भी आप कर सकते हो। तो और उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा मैं धनिया जीरा पाउडर डाल देती हूँ, थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा नमक डाल देती हूँ। तो ऐसे देखें ना तो हमारे घर में ऐसे दाल चावल के साथ ये आलू की सूखी सब्ज़ी सभी को बहुत पसंद आती है। तो अभी सभी मसाले को इसके साथ अच्छे से मैं मिक्स कर देती हूँ और मिक्स करने के बाद यहाँ पे ऊपर से मैं थोड़ा सा ऐसे पानी डाल देती हूँ। और पानी डालने के बाद इसको थोड़ी देर के लिए उबलने दिया और उसके बाद यहाँ पे हरा धनिया जो है वो ऊपर से मैं कट करके डाल देती हूँ। तो यहाँ पे झटपट बनने वाली आलू की सूखी भाजी जो है वो रेडी हो चुकी है। और उसके बाद यहाँ पे हमारा दोपहर का खाना वाना सब कुछ हो चुका है। और खाना खाने के बाद जो सब्जी मैंने धो के रखी है वो सब्जी भी अच्छे से सूख गई है। तो अभी सभी सब्जी को ऐसे जिप लॉक बैग में भर के मैं ऐसे फ्रिज में रख देती हूँ। तो यहाँ पे सब्जी रखने के बाद धनिया और कड़ी पत्ता है वो भी मैं ऐसे रख देती हूँ साफ़ करने के बाद।
तो अभी यहाँ पे मेरा बेटा जो है वो स्कूल से आ गया है और आके उसके खाना भी खा लिया है। और अभी वो ऐसे देखे ना तो होमवर्क नहीं, कुछ एक्टिविटी करने के लिए बैठ गया है। कुंज दिखाओ तो क्या करने के लिए बैठ गया है तू? लाओ नज़दीक लाओ, मैं दिखाती हूँ। तो यहाँ पे देखो ये जो बुक है ना, ये बुक बहुत अच्छी है। ये ऐसे देखे ना तो उल्टी दिखाई दे रही है, जंबो एक्टिविटी बुक है। और इसमें ऐसे देखे ना तो एक्टिविटी सब कुछ है। पूरी बुक में छोटे बच्चे के लिए बहुत सारी अच्छी एक्टिविटी है, तो वो यहाँ पे करने के लिए बैठ गया है। और यहाँ पे ये देखो वो कलर कर रहा है। तो ये बुक क्या है वो आपको दिखाती हूँ मैं।
तो ऐसे jumbo activity books space travel है, इसमें बहुत सारी एक्टिविटी है और देखें ना तो ये अच्छी है बुक, मुझे तो अच्छी लग रही है। और ये देखो ऐसे एक्टिविटीज़ लिखा लिखा हुआ होता है, वो वैसे बच्चे को करना होता है। और इसमें से देखें ना तो बहुत सारी एक्टिविटी है और बच्चे को अच्छा भी लगता है पूरी एक्टिविटी करने में। तो वो आके ही तुरंत स्कूल से आके ही एक्टिविटी बुक लेके बैठ गया है। और ऐसे देखें ना तो ये एक सौ पच्चीस रुपये की आई है और बहुत अच्छी है। और उसके बाद यहाँ पे मैं बैठ गई हूँ, उसके जो कलर है ना, ऐसे पेंसिल वाले जो कलर है ये ऐसे छोटे हो गए हैं, तो उसको शार्पनर से छीलने के लिए बैठ गई हूँ।
तो अभी यहाँ पे पेंसिल वाले जो कलर है ना वो मैं छील रही हूँ ना ऐसे, तो उसमें से जो आगे का जो हिस्सा निकलता है ना वो ऐसे देखे ना तो फ्लावर फ्लावर की तरह ही दिखता है। तो मैंने सोचा कि इसको सभी ऐसे अलग-अलग कलर में निकल रहे हैं तो इसको ऐसे मैं एक डिब्बी में भर के रखूँगी, क्योंकि मेरे बेटे की स्कूल में ऐसे दिया डेकोरेशन की कंपटीशन होने वाली है, तो उसमें ऐसे देखे ना तो लगाएंगे ना तो बहुत अच्छा लगेगा। तो इसीलिए इसको ऐसे छील के मैं एक डिब्बी में स्टोर करके रख दूँगी। और ऐसे देखे ना तो ये बहुत अच्छे लग रहे हैं, एक ऐसे फ्लावर की तरह ही दिख रहे हैं। तो यहाँ पे सभी कलर जो है वो मैंने उसके छील दिए हैं। और यहाँ पे मैं कर रही हूँ आज के व्लॉग का एंड। आज का व्लॉग अगर आपको थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और व्लॉग अच्छा लगा हो तो एक लाइक भी कर दीजिएगा। तब तक के लिए आप सभी को bye bye, take care all of you, thanks for watching.